हेलो दोस्तों, मैं हूं Rajesh और आप देख रहे हैं आर I T I channel. तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे पढ़ना o-level का paper internet technology and web designing जनवरी 2017। तो ये वाला पेपर आपको जो टफ रहता है पेपर, पूरे o-level में C Language और Web Designing का पेपर टफ रहता है, तो ये वाला पेपर भी थोड़ा टफ होता है, इसको भी हमें थोड़ा डीप में पढ़ना होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस पेपर को। और इस पेपर में हम लोग जो पेपर है जनवरी 2017 है, बिना देर के भी स्टार्ट करेंगे। तो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, आईपी एड्रेस का आकार होता है। तो आईपी एड्रेस यहाँ पे 6 दिया हुआ है, तो इसका आकार कितना होगा 128। आंसर इसका सही है 128। तो आइए समझ लेते हैं कि आईपी होता क्या है। वैसे मैं ये पिछले वीडियो में IT Tool में बता चुका हूँ, तो आइए आपको बताता हूँ इसके बारे में, आईपी के बारे में। इंटरनेट में जो आईपी हमारी है यहाँ पे दो प्रकार की होती है, I P V four and I P V six. I P V four means I internet protocol version 4 और internet protocol version 6। Internet protocol version 4 1981 में आया था और ये 1999 में आया। आईपी वर्जन 6 आने की वजह है I P V four में आईपी की जो शॉर्टेज हो गई तो उसकी वजह से आईपी वर्जन 6 लाया गया। चलिए और आगे बढ़ते हैं। आईपी वर्जन 4 32 बिट का होता है और आईपी वर्जन 6 128 बिट का होता है। यही आपके क्वेश्चन में आंसर था, तो यहाँ पे 128। और देख लेते हैं इसमें आगे, एड्रेस का फॉर्मेट इसमें इस तरह से रहता है और इसमें आपका हेक्साडेसिमल फॉर्मेट में रहता है। ये आपका डेसिमल में रहता है। नंबर सिस्टम आपको पता होगा, तो 4 नंबर होते हैं, उसमें एक डेसिमल होता है और एक हेक्साडेसिमल होता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि आईपी का जो लिखा जाता है वो आईपी वर्जन 4 किस में रहता है, तो डेसिमल में, और हेक्साडेसिमल में आईपी वर्जन 6 रहता है। एक और बात यहाँ पे कर लेते हैं, ये प्रीफिक्स नोटिफिकेशन नोट, नोटेशन होता है इसमें और इसमें इस तरह से होता है, तो ये भी आप याद रखिए, आप इसको नोट कर लीजिए अपने कॉपी में। नंबर ऑफ एड्रेस, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, तो इसमें आपको 2 का पावर 32 कर दीजिए, जितने एड्रेस बन सकते हैं इसमें बन जाएंगे, और यहाँ का 2 का पावर 128 कर दीजिए तो उतने एड्रेस इसमें भी बन जाएंगे। ओके, आगे देखिए, अभी आईपी में ख़त्म नहीं हुआ, इसमें हमने कुछ और डिटेल बता दे रहा हूँ।
आईपी में कुल चार सॉरी पांच क्लासेज होती हैं, ए बी सी डी। तो ए में ये वाला क्वेश्चन पूछा गया, इसलिए ध्यान दीजिएगा सबनेट मास्क के बारे में। तो two five five zero zero zero, फिर यहाँ पे two five five zero zero, फिर यहाँ पे थ्री बार आया है। अब एक और चीज़ बता दें इसमें कि यहाँ पे टू फाइव फाइव लिखा हुआ है या जीरो जीरो लिखा है, यहाँ पे हम या तो जीरो लिख सकते हैं और या तो टू फाइव फाइव, इसके बीच की वैल्यू आ सकती है, इससे और ज़्यादा वैल्यू नहीं आ सकती और ना जीरो से कम वैल्यू आ सकती है। नंबर ऑफ हॉस्ट कितने बन सकते हैं, तो यहाँ पे सिक्सटीन मिलियन है, ये क्वेश्चन पूछा गया था इसलिए मैंने इसको रिपीट कर दिया है। और नंबर ऑफ नेटवर्क कितने बन सकते हैं ये नोट कर लीजिए, पूछा गया क्वेश्चन इसलिए मैं रिपीट कर रहा हूँ इसको आपको। अब आपको बता दें कि यूजिंग में सिर्फ तीन ही क्लास यूज होते हैं, A B C D, sorry C तक केवल, डी और ई रिजर्व है। डी हमारा जो है वो मल्टीकास्ट ग्रुप के लिए होता है और ई हमारा रिसर्च के लिए होता है। तो डी और ई का प्रयोग नहीं होता है, केवल ए और बी और सी ही यूज में आता है। तो यहाँ पे आपको ये समझ में आ गया होगा। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है आईपी से रिलेटेड, तो देख लीजिए यहाँ पे लूप बैक क्या होता है। दोस्तों लूप बैक क्या होता है, तो loop back interface exit for purpose of testing your TCP IP stack, यानी ये टेस्टिंग पर्पज होता है। It is implemented properly in the kernel and it working. If ping, ping माने, अब एक ये भी बता दे रहे हैं पिंग क्या है। पिंग माने होता है आईपी एड्रेस को पिंग करना, आईपी एड्रेस को पिंग करना। तो यहाँ पे पिंग कमांड है और इसका प्रयोग हम लोग किसी आईपी को पिंग करते हैं कि वो आईपी हमारे कंप्यूटर से कनेक्टेड है या नहीं है। तो यहाँ पे पिंग किया जाता है इस आईपी एड्रेस को। अगर ये वर्क नहीं करता है then you should simply not bother with a physical interface because it will surely not work. मतलब ये अगर वर्क नहीं कर रहा है तो इसका मतलब हम मान लेते हैं कि ये वर्क नहीं करेगा हमारे कंप्यूटर पे, यानी कनेक्टेड नहीं है। तो इसको कहते हैं लूप बैक। ये क्वेश्चन पूछा गया था इसलिए मैंने इस वाले में भी बता दिया आप लोगों को है। लूप बैक एड्रेस आपको इस तरह से रहता है। अब अगर लूप बैक क्वेश्चन आ जाए लिखने के लिए तो आपको बताना है कि ये एक प्रकार से आ, यूज किया जाता है कि हमारे कंप्यूटर में वर्किंग में है या नहीं है टीसीपी आईपी। तो अगर ये वाला आपको आईपी एड्रेस पिंग करेंगे तो आपका अगर नाट दिखा रहा है it means that कि ये वर्किंग में नहीं है। तो लूप बैक आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है टीसीपी आईपी। टीसीपी आईपी, अब यहाँ से आपसे पूछा गया टीसीपी आईपी श्रेणीबद्ध प्रोटोकॉल सूट है जो ओएसआई मॉडल से पहले विकसित किया गया। तो टीसीपी आईपी इंग्लिश में देख लीजिए एक बार, TCP IP is a hierarchical protocol suite developed before the OSI model. तो आपको इसके बारे में पहले बताते हैं। टीसीपी आईपी में फोर लेयर हिरार्किकल प्रोटोकॉल होते हैं। टीसीपी आईपी में फोर लेयर हिरार्किकल प्रोटोकॉल होते हैं। तो इसका आंसर जो होगा वो फोर होगा। अब आइए हम लोग बात करते हैं टीसीपी आईपी के बारे में। हर क्वेश्चन को मैंने यहाँ पे डीप में बनाया है और उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ। वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत की है हमने आपको है। आप चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए और अपने दोस्तों को शेयर करिए। और इससे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए लास्ट तक और नोट्स बनाइए और आप कमेंट करिए हमें कि आपको कुछ अगर डाउट है तो उस पर हम आपको ज़रूर वीडियो बनाएंगे और बताएंगे आपको। प्लस ये नोट्स हम आपको व्हाट्सएप करेंगे, आप हमें कमेंट करके अपना नंबर शेयर करिए। चलिए, तो OSI model, TCP model क्या होता है इनके बारे में बताते हैं आपको। ओएसआई का फुल फॉर्म है open system interconnected. TCP and IP transmission control protocol, IP internet protocol. चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसमें ओएसआई मॉडल में कुल सेवन लेयर्स होते हैं। Application, presentation, session, transport, network, link, physical. दोस्तों आप अपने मोबाइल में इंटरनेट चलाते हो, लेकिन आपको क्या पता है कि इंटरनेट चलाने के लिए किन-किन चीज़ों से इंटरनेट को गुजरना होता है? तो ये वही चीज़ है। आप पहले फिजिकल, फिजिकल जैसे आपके मोबाइल में सिम लगा हुआ है, आपका मोबाइल है वो भी फिजिकल है। फिर लिंक मतलब पर्टिकुलर किसी सर्वर से किसी जगह से कनेक्ट होता है, फिर उसकी नेटवर्किंग होती है, फिर आप ट्रांसपोर्ट करते हैं, सेंड करते हैं, फिर उसके बीच में सेशन लगता है कि कहीं कोई गड़बड़ी ना हो, फिर वो प्रेजेंटेशन लायक बनाया जाता है, फिर आपके ब्राउज़र में वो इन्फॉर्मेशन दिखता है। अब आपको बता देते हैं कि टीसीपी आईपी में ओएसआई जो मॉडल आपके इसके सेवन लेयर्स, ये याद कर लीजिए और लिख लीजिए। आपको आपको बता देते हैं कि ओएसआई मॉडल जो हमारा है ये पुराना मॉडल है और टीसीपी आईपी न्यू मॉडल है। तो यहाँ पे जो टीसीपी आईपी मॉडल है इसमें कुल चार ही लेयर हैं। ध्यान दीजिए, यहाँ पे लिंक और फिजिकल को एक में कर दिया गया है, लिंक और फिजिकल को एक में ही कर दिया गया है, नेटवर्क को इंटरनेट कर दिया गया है, ट्रांसपोर्ट को ट्रांसपोर्ट ही रखा गया है और एप्लीकेशन प्रेजेंटेशन सेशन को तीनों को एक में कर दिया गया है।
तो ये सावधानी पूर्वक लिख लीजिए, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा IT tool में, वेब डिजाइनिंग में और आईसीटी। आईसीटी का जो पेपर, तीसरा पेपर आपका है लास्ट वाला, अगर आपने भर रखा है तो ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता है, इसको आप अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए। तो अब आपको बीच वाली क्या चीज़ें हैं इसको बताते हैं। प्रत्येक लेयर पर कुछ प्रोटोकॉल्स काम करती हैं। तो यहाँ पे ईथरनेट केबल है, फाइबर केबल है, वायरलेस है, कॉक्सियल केबल है। लिंक पे मैक एड्रेस काम करता है। मैक एड्रेस डिवाइस का एक एड्रेस होता है जो मैन्युफैक्चरर कंपनी द्वारा डाल दिया जाता है। आगे दिया हुआ है नेटवर्क में आईपी एड्रेस। आईपी एड्रेस ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि आईपी एड्रेस किस लेयर पे काम करता है, तो इंटरनेट या नेटवर्क लेयर पे काम करता है। टीसीपी एंड यूडीपी, टीसीपी आपका और यूडीपी काम करता है ट्रांसपोर्ट लेयर पे। एप्लीकेशन लेयर पे सबसे ज़्यादा प्रोटोकॉल्स काम करती हैं, जैसे DHCP, DNS, FTP, HTTP, POP, SMTP, SSH, ये कई प्रोटोकॉल हैं और इनके बारे में मैंने और डिटेल थोड़ा सा नीचे बताया है। बहुत अगर डीप बताने प्रयास करूंगा तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, तो मैं आपको शॉर्ट में बताने प्रयास किया हूँ। आइए देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे ध्यान दीजिए कि मैंने आपको पूरा प्रयास किया है बताने का, जो भी इसमें डिटेल्स है आपको इसको देख लीजिए, समझ लीजिए। आपको नेटवर्क इंटरफेस पे यहाँ पे S L I P protocol काम करता है। इसका फुल फॉर्म होता है serial line interface protocol. Point to point protocol काम करता है। अब ये लैन वैन तीनों पे काम करता है। अगला आपका यहाँ पे दिया हुआ है A R P, address resolution protocol. ये हमारे एड्रेस को फाइंड करने में काम करता है। ऐसे ही आपका दिया हुआ है R A R P, reserve address resolution protocol. ऐसे इंटरनेट आपके पे दिया गया है, ये प्रोटोकॉल्स दिया हुआ है, तो आप ये प्रोटोकॉल का भी नाम ले लीजिए और आप चाहें तो इसको आप हम बाकी नीचे दिए गए हैं कुछ प्रोटोकॉल्स के डिटेल्स भी दिया हमने, तो उनको भी आप पढ़ सकते हैं। बाकी D N S, N F S, ये सारे प्रोटोकॉल आपको नोट कर लीजिए और पढ़ लीजिए। तो आपको आइए और प्रोटोकॉल्स को यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में किया है। अच्छा, मैंने प्रोटोकॉल से पहले एक और चीज़ डिस्कस करने प्रयास किया, टीसीपी और यूडीपी में अंतर क्या है, ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया, तो ये भी आपको बता दे रहे हैं, तो ये भी ध्यान से देख लीजिए आप लोग, टीसीपी और यूडीपी में अंतर क्या है। पहला चीज़ यहाँ पे देखिए कि टीसीपी और यूडीपी का फुल फॉर्म आप लिख लीजिएगा। तो यहाँ पे keep track of lost packet, make sure that lost packet are resent. मतलब यहाँ पे है कि टीसीपी में अगर पैकेट लॉस हो जाता है, अगर भेजा हमने और वो पैकेट लॉस हो गया तो हम रीसेंड करेंगे, जबकि ऐसा हम यूडीपी में नहीं करते हैं।
मतलब यह है कि जैसे अगर हम कोई भी चीज़ भेज रहे हैं और भेजने के बाद बीच में ही लॉस हो गई तो वह हमारी प्रायोरिटी है टीसीपी में कि हमें उसे रीसेंड करना है। यूडीपी में ऐसा नहीं होता है। आगे है add sequence number to packets and reorder any packet that arrive in wrong order. Add sequence number to packet and reorder any packet. मतलब यहाँ पे क्या होता है कि हमें ये केयर रखना होता है कि सारे पैकेट को नंबर करें और उन्हें ऑर्डर में करें, अन्यथा वो रॉन्ग एड्रेस पे चले जाएंगे। यहाँ पे ऐसा नहीं होता, यहाँ पे केयर नहीं होता है, पैकेट अराइव होते हैं और ऑर्डर में भी नहीं होते हैं। आगे स्लोअर। अब इतना ढेर सारा काम होगा तो सिंपल सी बात है कि टीसीपी स्लो हो जाएगी, जबकि यूडीपी क्या होती है, फास्ट होती है। आगे देखिए, require more computer, require more computer resource because the OS need to keep track of outgoing communication session and manage them at much deeper level. Require less computer resource, मतलब इसको बहुत सारे रिसोर्स की भी ज़रूरत होती है, जबकि इसको बहुत ही कम की ज़रूरत होती है। यू टीसीपी आपका कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल होता है। कनेक्शन लेस का मतलब यह है कि ए, एक प्रकार से आप ऐसा समझ सकते हैं कि टीसीपी में जब किसी से कनेक्ट किया जाता है तो ये कनेक्शन टूटता नहीं है जब तक जब तक कि ये उसको पूरा सेंड ना कर दे। इसलिए पहले में दिया गया रिसेंटिंग। यूडीपी क्या होता है, कनेक्शन लेस होता है, एक बार डेटा भेज दिया, पहुंचे ना पहुंचे इसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है। अब एक बात और पूछा गया है कि टीसीपी में कौन-कौन से प्रोटोकॉल काम करते हैं, तो H T T P, H T T P S है, एफ टी पी है और भी कई तरह के प्रोटोकॉल्स काम करते हैं। जबकि यूडीपी में हमारे पास डी एन एस है, I P है, डी एस सी पी, ये सभी प्रोटोकॉल्स काम करते हैं। तो ये कई प्रोटोकॉल्स हैं और हम आपको एक बात और बता देते हैं कि हमने कुछ प्रोटोकॉल के लिस्ट भी बना दी है, उनका फुल फॉर्म क्या है और उनकी थोड़ी-थोड़ी थ्योरी भी हमने यहाँ पे दे दी है, तो आप इसको पढ़ लीजिए। अगर फिर भी आपको कोई डाउट्स होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। ओके, तो ये पूरा हमने डिटेल्स यहाँ पे डाल दिया है। अब अगर इसे भी बताने का प्रयास करेंगे तो आपको थोड़ा सा क्या होगा, बहुत ज़्यादा लंबा समय खिंच जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे टीसीपी आईपी एक फोर लेयर श्रेणीबद्ध प्रोटोकॉल सूट है जो कि ओएसआई मॉडल से पहले विकसित किया गया था। तो आइए ज़रा एक बार रिपीट में आपको इस क्वेश्चन को थोड़ा कर दें ताकि माइंड में फिट ही हो जाए एकदम से। तो ये क्या कह रहा है कि टीसीपी आईपी में फोर लेयर होते हैं, कैसे, एक दो तीन चार, जो कि पहले बना था ओएसआई मॉडल, यही कह रहा है वहाँ पे।
अगले क्वेश्चन की तरफ है। अगला क्वेश्चन है, राज अपनी ईमेल प्राप्त कर सकता है लेकिन वह अपने ईमेल भेज नहीं सकता। निम्नलिखित में कौन सा संभवतः उसके लिए समस्या उत्पन्न कर रहा है? देखिए, राज ईमेल भेज रहा है लेकिन उसे जो है ईमेल प्राप्त नहीं हो रही है। राज ईमेल प्राप्त कर सकता है लेकिन अपने ईमेल से भेज नहीं सकता, मतलब उसे मिल तो रही है लेकिन वो सेंडिंग नहीं कर सकता है। तो यहाँ पे सेंड करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल उत्तरदायी है? दोस्तों, ईमेल भेजने के लिए तीन प्रोटोकॉल होते हैं, पॉप, एसएमटीपी और आईमैप। देखो, तीन प्रोटोकॉल है ईमेल के यूज़ के लिए। तो यहाँ पे कौन-कौन सा किस काम के लिए है, आइए आपको थोड़ा डिटेल में बता देते हैं। तो यहाँ पे प्रोटोकॉल अलग-अलग हैं। आइए ईमेल प्रोटोकॉल, यहाँ पे पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, पीओपी का फुल फॉर्म होता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। इसके तीन वर्जन भी हैं, पॉप टू, पॉप थ्री। जब आपको कोई ईमेल भेजा, भेजता है तो यह आमतौर पर आपके कंप्यूटर को सीधे वितरित नहीं किया जाता। संदेश को कहीं ना कहीं संग्रहित किया जाना आवश्यक होता है। यह एक ऐसी जगह होती है जहां से आप इसे आसानी से उठा सकते हैं। आपका आईपी सप्ताह के सातों दिन 24 घंटे ऑनलाइन होता है। यह आपके लिए संदेश प्राप्त करता है और तब तक रखता है जब तक इसे डाउनलोड नहीं करते। आगे पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल आपको निम्न कार्य करने की अनुमति देता है। एक तो आईपी से मेल प्राप्त कर सकते हैं और सर्वर पर इसे मिटा सकते हैं। एक आईपी से मेल प्राप्त कर सकते हैं और सर्वर पर इसे रहने भी दे सकते हैं। यदि नया ईमेल आता है तो जानकारी ले सकते हैं आपको। तो यहाँ पे एसएमटीपी प्रोटोकॉल है, जब आपको कोई ईमेल भेजता है तो यह आमतौर पर आपको कंप्यूटर सीधे वितरित कर नहीं किया सकता। तो यहाँ आपको ईमेल प्राप्त करना है। ओके, अब अगला है एसएमटीपी, फुल फॉर्म है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। दूसरे ईमेल सर्वर के बीच मेल ट्रांसफर करना। एसएमटीपी सेंडर मेल लेकर उसे रिसीव के मेल सर्वर पर सेंड करता है। एसएमटीपी कभी भी रिसीव तक ईमेल नहीं पहुंचाता, मतलब एसएमटीपी कभी भी रिसीवर तक ईमेल नहीं पहुंचाता। एसएमटीपी सेंडर से मेल लेकर उसे रिसीवर के मेल सर्वर पर सेंड करता। बहुत ध्यान समझिए, एसएमटीपी सेंडर से मेल ले करके, जो सेंड कर रहा है उसे मेल ले करके उसे रिसीवर के मेल सर्वर पर सेंड करता है। एसएमटीपी कभी भी रिसीवर तक ईमेल नहीं पहुंचाता। एसएमटीपी सिर्फ रिसीविंग साइड के मेल सर्वर तक ही ईमेल पहुंचाता है। रिसीविंग साइड पर मेल सर्वर से ईमेल को एक्सट्रैक्ट करने का कार्य पीओपी और आईमैप जैसे प्रोटोकॉल द्वारा किया जाता है।
एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल, तो यहाँ पे एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल पे एस एम टी पी एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो ईमेल सेंड करने के लिए उपयोगी की जाने वाली एप्लीकेशन से कार्य करता है, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक है, फायरफॉक्स, थंडरबर्ड है। एस एम टी पी बहुत ही सरल प्रोटोकॉल है, इसे किसी फेक ईमेल एड्रेस को भी मेल सेंड किया जा सकता है। एस एम टी पी का दुरुपयोग किया जा रहा है एक तरीके से, तो ये समझ गए। अब एक आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात बता दे रहे हैं, एस एम टी पी में हम लोग पोर्ट यूज करते हैं टी सी पी में 25 नंबर पोर्ट। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, सेंडर मेल करता है, सेंड कर रहा है एस एम टी पी, यहाँ पे इंटरनेट के माध्यम से एस एम टी पी दूसरे मेल पे भेज दे रहा और रिसीवर रिसीव कर रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो यह है कि मेल भेज नहीं पा रहा है, तो मेल भेज नहीं पा रहा है तो कौन है? एस एम टी पी। तो इसका आंसर एस एम टी पी है। तो मैंने आपको पॉप, एस एम टी पी और आई मैप, आई मैप को बता देते हैं आपको। आई मैप क्या है? आई मैप क्या है? कंप्यूटर में आई मैप ईमेल सर्वर से T C P I P connection के माध्यम से ईमेल की पुनः प्राप्ति और भंडारण के लिए प्रयोग किया जाने वाला प्रोटोकॉल है। यह ओ एस आई मॉडल के अनुसार एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है। आई मैप का आविष्कार किसने और कब किया? तो आई मैप का प्रोटोकॉल मार्क क्रिप्सन द्वारा 1986 में स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय द्वारा विकसित किया गया। यह ईमेल के प्रयोग किए जाने वाले एक अन्य प्रोटोकॉल पॉप के विकल्प के रूप में विकसित किया गया था। आई मैप का जो पोर्ट है तो आमतौर पर आई मैप सर्वर पोर्ट 143 पर सुनता है। एस एल पर आई मैप पोर्ट 993 सौंपा गया है। तो यह आपको आई मैप की जानकारी थी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। 4 बाइट आईपी एड्रेस में शामिल होता है, 4 बाइट आईपी एड्रेस में शामिल होता है। तो 4 बाइट आईपी एड्रेस में शामिल कौन होता है? आइए बताते हैं आपको। 4 बाइट, देखिए यहाँ पे ये आपका आईपी है क्लास बी। तो यहाँ पे देखिएगा कि ये प्रत्येक एक एक बाइट का है, यहाँ पे प्रत्येक एक एक बाइट का, और इसमें 8 बिट होते हैं। इसमें प्रत्येक में कितने होते हैं? 8 8 बिट होते हैं। तो यहाँ पे 1 byte equal to 8 bit, 1 byte equal to 8 bit, इसलिए कुल 32 बिट का होता है, 32 बिट का होता है। यहाँ क्वेश्चन पूछा रहा है कि 4 बाइट आईपी एड्रेस में शामिल होता है, ध्यान से देखिएगा 4 बाइट में, तो देखो 1 बाइट, 2 बाइट, 3 बाइट, 4 बाइट, तो इसमें क्या क्या शामिल है? नेटवर्क और होस्ट, नेटवर्क और होस्ट दोनों शामिल है।
तो यहाँ पे नेटवर्क एंड होस्ट, तो यहाँ पे सी वाला आंसर सही है। अगला क्वेश्चन है, एसएमटीपी के लिए डिफ़ॉल्ट पोर्ट क्या है? अभी मैंने बताया था आपको, एसएमटीपी के लिए मैंने अभी बताया था कि एसएमटीपी के लिए डिफ़ॉल्ट पोर्ट कौन सा है, तो यहाँ पे 25। अगला है, इस टोपोलॉजी में एक केंद्रीय नियंत्रक या हब होता है। आइए आपको बताते हैं कि कह रहा है कि इस टोपोलॉजी में, स्टार टोपोलॉजी में, मेश में, रिंग में, बस में, किस टोपोलॉजी में एक सेंट्रल हब होता है। तो आपको पहले टोपोलॉजी बता देते हैं क्या होता है यहाँ पे। अच्छा, मैंने पिछले आपको क्वेश्चन में एक चीज़ ने आपको डिस्प्ले किया था, तो एक बार ये भी देख लेते हैं जरा, जो है पोर्ट क्या है। Port, what is port? Networking port. Computer and networking के टर्म में पोर्ट को मेनली दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, physical port and logical port. Physical port क्या होता है? फिजिकल मतलब जैसे कंप्यूटर, जैसे यहाँ पे आप पेन ड्राइव लगाते हो तो वो फिजिकल पोर्ट है। प्रिंटर जोड़ सकते हो आप वहाँ पे, आप माइक लगा सकते हो, स्पीकर जोड़ सकते हो, तो ये सभी कहलाते हैं फिजिकल पोर्ट। नेटवर्किंग डिवाइस में एक फिजिकल पोर्ट इंटरफेस होता है जो किसी भी डिवाइस से फिजिकली कनेक्ट करने के लिए काम आता है। कोई भी कंप्यूटर या नेटवर्किंग डिवाइस में बहुत तरह के पोर्ट होते हैं, जिसमें कुछ इंटरनल पोर्ट हो सकते हैं जो कि कंप्यूटर में इंटरनल पार्ट को कनेक्ट करने में काम आते हैं, जैसा कि डिस्क ड्राइव, डिस्प्ले कार्ड। इस तरह के कंप्यूटर में कुछ एक्सटर्नल पोर्ट होते हैं जो कि कंप्यूटर में नेटवर्क डिवाइस में आउट साइड की तरफ से फिजिकली कनेक्टेड होते हैं, आउटसाइड डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए काम आते हैं। लॉजिकल पोर्ट क्या है? तो लॉजिकल पोर्ट को सॉफ्टवेयर कम्युनिकेशन पोर्ट भी कहते हैं, जो स्पेसिफिक प्रोसेस एवं टाइप ऑफ सर्विस को आइडेंटिफाई करती है। किसी भी कम्युनिकेशन सेशन का ऑर्गेनाइजेशन एंड डेस्टिनेशन एड्रेस तभी कंप्लीट होता है जब पोर्ट के साथ होस्ट का आईपी एड्रेस एवं कम्युनिकेशन पोर्ट एसोसिएट हो रहा हो। पोर्ट नंबर एक पोर्ट नंबर 16 बिट का होता है, जिसकी रेंज 0 से पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस होती है। स्पेसिफिक पोर्ट नंबर किसी भी स्पेसिफिक सर्विस को आइडेंटिफाई करने के काम आता है। हजारों पोर्ट में से वेल पोर्ट आपके हैं जो कन्वर्ट करते हैं आपके होस्ट पर स्पेसिफिक सर्विस टाइप। अब यहाँ पे हमने कुछ पोर्ट की लिस्ट डाल दी है। यहाँ पे फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है, इसका पोर्ट क्या है, एफ टी पी, टेलनेट, ये जरा ध्यान रखिए टेलनेट का पोर्ट अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में, जिसका 23 पोर्ट है। एस एम टी पी का पोर्ट अभी पूछा ही गया था। एक एच टी टी पी भी पूछा जाता है तो इसका 80 नंबर पोर्ट है, ये ध्यान रखिए आपका। पॉप का पोर्ट क्या है तो 110 पोर्ट है। आई मैप का भी पोर्ट पूछा जाता है तो 143 पोर्ट है आपका जो है, तो ये ध्यान रखिए। H T T P and H T T P S का जो पोर्ट है वो 443 पोर्ट है।
अब आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर, टोपोलॉजी। तो यहाँ पे बस है, star topology, ring topology, mesh topology, tree topology and ये तो प्रोटो अलग है। तो यहाँ पे क्वेश्चन था, एक बार रिपीट कर लेते हैं क्वेश्चन। सेंट्रल हब, इस टोपोलॉजी में एक केंद्रीय मतलब सेंट्रल हब होता है। तो ध्यान दीजिए कहाँ पे सेंट्रल हब है। सेंट्रल हब देखिए यहाँ पे एक दिया हुआ है, कौन सी टोपोलॉजी है? स्टार। रिंग टोपोलॉजी कुछ इस तरह से होती है। बस आपका एक बैकबोन केबल होता है जिससे कनेक्टर कंप्यूटर हैं। मेश टोपोलॉजी में सारे कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। ट्री टोपोलॉजी आपकी इस तरह से दी हुई होती है, ये पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल दिया हुआ है यहाँ पे। तो सेंट्रल हब में स्टार टोपोलॉजी और सबसे रिलायबल आपको टोपोलॉजी भी कहा जाता है। ये भी एक विश्वसनीय टोपोलॉजी होती है, सबसे ज़्यादा यूज की जाने वाली टोपोलॉजी आपकी है। तो यहाँ पे आते हैं आपका स्टार टोपोलॉजी, आंसर सही है। एक कंप्यूटर संचार प्रौद्योगिकी जो छोटी दूरी में बहुविधि कंप्यूटर को आपस में जोड़ने का रास्ता प्रदान करती हुआ है। मतलब यह है कि कम से कम दूरी में और बहुत सारे कंप्यूटर को जोड़ दिया जाए तो कौन सा टोपोलॉजी, यहाँ पे कौन सा नेटवर्क होगा? तो यहाँ पे दोस्तों लैन नेटवर्क होगा। लैन सबसे छोटे, जैसे ऑफिस का नेटवर्क है उसे लैन कहते हैं। अगर हम बहुत ढेर सारे लाइन्स को जोड़ दिया जाए, बहुत सारे, तो वो मैन बन जाता है। और अगर हम बहुत सारे मैन को जोड़ दें तो वैन बन जाएगा जो है, जो कि काफ़ी बड़ा होता है। इंटरनेट हमारा जो है वो वैन टेक्नोलॉजी आपकी है। बैंक वगैरह में यूज जो किया जाता है वो मैन टेक्नोलॉजी है। और किसी ऑफिस में यूज किया जाने वाला टोपोलॉजी जो होती है वो लैन होती है। तो यहाँ पे लैन नेटवर्क होता है, तो यहाँ पे लैन आंसर सही है। अगला क्वेश्चन है, एक वेब पेज एक फोटो प्रदर्शित करता है और उस फोटो को प्रदर्शित करने के लिए किस टैग का प्रयोग किया गया है? दोस्तों एक वेब पेज, इसमें एच टी एम एल का क्वेश्चन ये है, एक वेब पेज एक फोटो को प्रदर्शित करता है तो वेब पेज एक फोटो को कैसे दिखाता है? आइए आपको दिखाते हैं। एच टी एम एल में यहाँ पे देखिए टैग्स होते हैं बहुत सारे, एच टी एम एल है, हेड है, टाइटल टैग है, ऐसे बहुत सारे टैग्स होते हैं। टैग की अगर हम लिस्ट की बात करेंगे यहाँ पे तो टैग की लिस्ट हमारे पास बहुत सारी है। आइए आपको मैं यहाँ पे लिस्ट को डिस्प्ले करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे ये टैग की लिस्ट आ गई है, बहुत सारी टैग की लिस्ट दी हुई है। अब बात हम करने जा रहे हैं जो वो है टैग। तो यहाँ पे आप बहुत सारे टैग हैं, उनके डिस्क्रिप्शन भी दिए हुए हैं, आप ये वाले जो है लिंक खोल सकते हैं पूरा। तो हम बताने जा रहे हैं आप लोगों को यहाँ पे इमेज टैग के बारे में। इस टैग का काम होता है पिक्चर को डिस्प्ले करना।
तो ये पिक्चर को डिस्प्ले करती है। यहाँ पे जो पिक्चर दिख रहा है वो इमेज टैग से आया है। अब बात कर रहे थे हम लोग क्वेश्चन में कि किस टैग का, तो आईएमजी टैग। कौन सा टैग है? आईएमजी टैग, इसका प्रयोग हम लोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है पृष्ठभूमि। पृष्ठभूमि में, तो पृष्ठभूमि में रंग शामिल करने के लिए सही एचटीएमएल क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे सही एचटीएमएल है BG colour, body BG colour. तो आइए इसको कैसे है आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए बॉडी ले लिया और बीजी कलर ले लिया, सिल्वर ले लिया। अब इसका आउटपुट इस तरह से आया है। वैसे हम आपको बता दें दोस्तों कि ये आपको जो टैग दिख रहा है यहाँ पे, ये टैग हमारा आजकल के ब्राउज़र पे रन नहीं करेगा। तो मैंने इसको अलग से आपको बना करके दिखाया है। हो सकता है कि आपके कंप्यूटर रन करने पर यह आउटपुट सही ना दे, तो आपको परेशान होना नहीं है, क्योंकि जो क्वेश्चन पूछा गया काफ़ी पुराना है, तो अब ये नहीं चलता है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक प्रॉक्सी फायरवॉल डॉट डॉट में फिल्टर करती है। तो एक प्रॉक्सी वायर मतलब प्रॉक्सी फायरवॉल फिल्टर जो करती है वो एप्लीकेशन लेयर पे काम करती है। देखो आपको बता देते हैं कि प्रॉक्सी फायरवॉल का मतलब यह है कि ये एक प्रकार से आ, मतलब आपके डेटा को सिक्योर करने के लिए है। तो जैसे H T T P है, H T T P S है, ये एक फायरवॉल है और ये हमारे एप्लीकेशन लेयर पे आप काम करती है। अगर आप अभी हमने बताया था आप लोगों को ओसाई मॉडल, तो वहाँ पे आप देखेंगे कि एप्लीकेशन एप्लीकेशन लेयर पे बहुत सारे प्रोटोकॉल दिए हुए हैं। तो उसमें आपके H T T P, H T T P S, S M T P, F T P, ये सारे प्रोटोकॉल हमारे जो है एक प्रकार से सिक्योरिटी का काम करती हैं। तो यहाँ पे जो प्रॉक्सी फायरवॉल है वो एप्लीकेशन लेयर पे काम करता है। आपको यहाँ पे चलिए मैं दिखा देता हूँ। Proxy firewall is a network security system that provide that product sorry that protects protects network resource by filtering message at application layer. बहुत ध्यान समझिए कि प्रॉक्सी फायरवॉल एक नेटवर्क सिक्योरिटी सिस्टम है जो प्रोटेक्ट करता है नेटवर्क रिसोर्स को। नेटवर्क जो नेटवर्क मतलब रिसोर्स, मतलब नेटवर्क में जितनी भी चीज़ें उनको प्रोटेक्ट करता है और फिल्टरिंग करता है मैसेज को एट द एप्लीकेशन लेयर. ये एप्लीकेशन लेयर पे काम करता है। तो इसका जो मेन वर्क है वो यही हमारा है। अगला यहाँ पे 1.10 के बाद अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, मैश टोपोलॉजी बहुत विश्वसनीय टोपोलॉजी है। दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था कि स्टार टोपोलॉजी सबसे विश्वसनीय टोपोलॉजी है, लेकिन आपको थोड़ा सा मैं इसके बारे में बता देता हूँ क्या होता है। देखिए बेस्ट नेटवर्क टोपोलॉजी कौन सी है, तो star topology most popular network topology in business today.
Bus topology one which consist of all work station connected, तो ये वर्क स्टेशन कनेक्टेड के लिए यूज की जाती है। Mesh topology one which has all of the work station connected to each others, मतलब जितने कंप्यूटर्स होते हैं सबको कनेक्ट करके रखने के लिए होती है। तो यहाँ पे स्टार, तो इस हिसाब से यहाँ पे जो आंसर है इसका वो फॉल्स हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्लास ए के लिए ये आईपी एड्रेस डिफॉल्ट नेटवर्क मास्क है। यस, अगर आप पिछला देखेंगे तो वहाँ पे मैंने आपको ये चीज़ दिखाया था और मैंने इस बार आपको फिर से दिखाने के लिए क्लास ए का सबनेट मास्क दिया हुआ है 255.000। ये हमारा क्या है, इसका सबनेट मास्क है। तो ये वाला आंसर का आंसर सही है। प्रिंटर कई उपयोगकर्ताओं द्वारा लाइन में साझा किया जा सकता है। तो प्रिंटर कई उपयोगकर्ताओं द्वारा लाइन में साझा नहीं किया सकता, लाइन में केवल एक ही यूजर द्वारा। इसको मैं थोड़ा सा डिस्क्राइब कर देता हूँ आपको। सपोज करिए कि आपके ऑफिस में 10 कंप्यूटर लगे हुए हैं और एक कंप्यूटर से प्रिंटर जुड़ा हुआ है। आपने उस कंप्यूटर से प्रिंटर शेयर कर दिया तो सारे कंप्यूटर पे आपके प्रिंटर आ गए। तो अब दोबारा प्रिंटर को शेयर करने की कोई आवश्यकता है ही नहीं। तो हम प्रिंटर को कई उपयोगकर्ता द्वारा लाइन में साझा करने की जरूरत नहीं है। तो इसका आंसर फॉल्स हो जाएगा। पॉप भविष्य में आने वाला ईमेल सर्वर है। भविष्य में तो पॉप क्या है? POP is incoming mail server, POP incoming mail server. थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिए तो थोड़ा गलत लिख दिया गया यहाँ पे। पॉप भविष्य में आने वाला ईमेल सर्वर है, ये गलत यहाँ पे लिखा हुआ है। पॉप इज इनकमिंग ईमेल सर्वर, दोनों को इंग्लिश देखेंगे तो थोड़ा सा ये कंफ्यूज कर रहा है, तो इंग्लिश हिंदी दोनों पढ़ लिया करिए, हो सकता है कि ये गड़बड़ करे आपको। अब आपको मैं इसके बारे में थोड़ा सा डीपली बता देता हूँ एक बार रिपीट में। पहले तो मैं आपको यहाँ पे पिछली में बताया था जो है कि post office protocol and application layer internet standard protocol use by local email client to retrieve, प्राप्त करने के लिए, रिट्रीव माने प्राप्त करने के लिए, from a remote server over a TCP connection. तो ये प्राप्त करने के लिए है। तो यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है इनकमिंग। अब आपको बताते हैं कि ये प्रोटोकॉल हमारा, मैं प्रैक्टिकली दिखाता हूँ आपको थोड़ा सा। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस आउटलुक, मैं मैनुअली कर दे रहा हूँ यहाँ पे, फिर आपको यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे इनकमिंग मेल सर्वर जो दिया हुआ है वो यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। इनकमिंग मेल सर्वर यहाँ अकाउंट टाइप पॉप है, आई मैप दिया हुआ, ठीक है ना। तो यहाँ पे in outgoing mail server S M T P है और इनकमिंग मेल सर्वर रिट्री, तो यहाँ पे आपको पॉप और आई मैप तो दो सर्वर हैं जो इनकमिंग मेल सर्वर यहाँ पे हैं। तो आउटगोइंग के लिए S M T P server दिया गया है यहाँ पे। तो मैं जो आपको बताना चाह रहा था वो यही बताना चाह रहा था कि पॉप हमारा इनकमिंग मेल सर्वर है। पॉप क्या है? इनकमिंग मेल सर्वर है। यहाँ पे रिट्रीव लिखा, देखो हमने कहा था रिट्रीव मतलब ईमेल प्राप्त करता है। तो मुझे लग रहा है कि आपको ये भी समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन है, dot com is representation represents education domain. Dot com क्या रिप्रेजेंट करता है? एजुकेशन डोमेन रिप्रेजेंट करता है? नहीं, फॉल्स हो जाएगा। आइए अब देखते हैं कि डॉट कॉम क्या करता है। तो डॉट कॉम कॉमर्शियल आपका डोमेन है। एजुकेशन के लिए डॉट ई डी यू होता है और डॉट ओ आर जी का मतलब होता है ऑर्गेनाइजेशन डोमेन। देखिए डोमेन नेम कैसे हम समझेंगे यहाँ पे, तो ये एक एड्रेस है, ये H T T P S हमने अभी आपको बताया था, ये एक प्रकार से प्रोटोकॉल है जो फायरवॉल के रूप में काम करता है। आगे देखिए यहाँ पे ये सब डोमेन है, इतना हिस्सा। आगे क्या है, इतने पूरे को हम लोग कहते हैं डोमेन नेम, और ये हमारा नेम है डोमेन का, और ये उसका एक्सटेंशन है। तो ये डॉट कॉम क्या हमारा है, कॉमर्शियल डोमेन टाइप का है। समझ गए? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, internet service provider provide service for web hosting. नहीं, internet service provider internet provide करते हैं, वेब सर्विस प्रोवाइड नहीं करते हैं, वेब होस्टिंग सर्विस प्रोवाइड नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन है, ASP is server side scripting language. इसका जवाब आप बताइए क्या है, ट्रू या फॉल्स? True, yes. ASP का फुल फॉर्म है एक्टिव सर्वर पेज, और ये सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज दो प्रकार की होती है, आइए आपको इसको डिस्क्राइब करते हैं थोड़ा सा। Client side scripting and server side scripting language. तो क्लाइंट साइड में एच टी एम एल है। क्लाइंट साइड का मतलब होता है जो आपके ब्राउजर पे रन करती है और किसी भी प्रकार की दूसरे सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं होती, उसे हम कहते हैं क्लाइंट साइड। और जो सर्वर साइड से रन करती है, जैसे वेबसाइट बनाने के लिए दो प्रकार की वेबसाइट बनती है, स्टैटिक और डायनेमिक। तो डायनेमिक वेबसाइट बनाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है सर्वर साइड लैंग्वेज की, जबकि क्लाइंट साइड जो है हमारा जो लैंग्वेज है वो स्टैटिक वेबसाइट बनाने में हेल्प करती हैं। तो यहाँ पे H T M L, X M L, C S S, Java, V B script, Java applet, ActiveX control, ये सभी Client side scripting language है। C G I, Perl, P H P, ColdFusion, server side scripting language, A S P, J S P, Java servlet, ये सभी हमारी सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज हैं। अगला question, H T M L generally use for web designing, इसका आंसर क्या है बताइए? यस, इसका आंसर है वेब डिजाइनिंग पर्पस के लिए। तो यहाँ पे इसका प्रयोग किया जाता है वेब डिजाइनिंग पर्पस के लिए। अगला क्वेश्चन है, telnet protocol is working on port number 24। चलिए टेलनेट का प्रोटोकॉल बताइए, क्या ये 24 सही है या गलत है? यस, ये गलत है। टेलनेट प्रोटोकॉल 23 नंबर पोर्ट पे काम करता है। मैंने आपसे कहा था कि आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, तो आप लोगों ने अगर ध्यान नहीं दिया तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत हो सकता है। मैं आपको दिखाता हूँ, टेलनेट 23 नंबर पे काम करता है, पोर्ट नंबर पे। तो ये आपको समझना था कि टेलनेट किस पे काम करता है, 23 नंबर पे काम करता है। ओके, तो मैं यहाँ पे अगला बता रहा हूँ, UDP. UDP is used where the acknowledgement from receive side must be need. दोस्तों अभी मैंने आपको पहले यूडीपी एंड टीसीपी में अंतर बताया था बिल्कुल शुरुआती क्वेश्चन में। तो यहाँ पे कह रहा कि UDP where acknowledgement from receive side must be need. UDP में एक्नॉलेजमेंट रिसीव करना जरूरी है? नहीं, यूडीपी में ये रिसीव करना जरूरी नहीं होता है, टीसीपी में होता है, क्योंकि यूडीपी स्टेटलेस प्रोटोकॉल होता है, कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल आपका यूडीपी टीसीपी होता है, ये कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल होता है, तो इसमें एक्नॉलेजमेंट रिसीव्ड नहीं जरूरी होता है, टीसीपी में जरूरी होता है, तो इसलिए ये भी फॉल्स आपका हो जाएगा, ये भी फॉल्स है, तो दोनों आपके फॉल्स है। तो 2.10 इस प्रकार से यहाँ पे फिनिश हो गया। दोस्तों अगर आप को अभी भी किसी क्वेश्चन में डाउट्स है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और आप हमें बता सकते हैं कि, अ, कहाँ पे आपको क्या डाउट्स है, आप पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे तभी हमें सपोर्ट मिलेगा अच्छी तरीके से। चैनल को सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं पड़ता, ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। और आप कमेंट करिए, क्योंकि हम इस तरह के वीडियो और भी बनाते रहते हैं और O level, A level, triple C इनसे संबंधित जितने भी चीज़ें हैं हम आपको ऑनलाइन क्लासेस दे रहे हैं। तो आपको जो भी टॉपिक्स, अ, पढ़ना है उस पर आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। प्लस आपको एक और इम्पोर्टेंट बता देते हैं कि अगर आपको ये नोट्स प्राप्त करना है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करिए और कमेंट बॉक्स में अपना नंबर टाइप करके भेजिए ताकि हम आपको जल्दी से जल्दी ये नोट्स भेज सकें। तो आप वीडियो देखते रहिए और ऐसे ही करते रहिए। कल है ट्वेंटी फाइव और कल सेंटा क्लास का डे है, तो आप लोग जो है एंजॉय करिएगा। Thanks for watching.